नमसक् framework दूस्तों, मैं चन्दन आप ऋपित्व का फिर से स्वागत करता हूँ आपके अपने चैनल पोस्ट काट पर दूस्तों बस दो ही मैंने वह हैं हमारे इस चैनल पोस्ट काट को लेकिन आप सभी ने अभी तक जितना भी प्यार मुझे दिया है उसके लिए आप सभी का बहुत-बहुत धन्यवाद, अगर मेरे इस वीडियो बनाने की जर्णी में कुछ भी अगर मुझसे गलती हुई है, तो मैं फिर से आप सभी से हाथ जोड़कर आपसे शमा प्रार्थी हूँ, अपना छोटा भाई समझके माफ कर दीजेगा अगर जो प्रधान-चनन शूरक्षा स्खीम है, प्रधान-चन शूरक्षा बिमा योजना, प्रधानमंत्र जीवन-जूति-विमा योजना और हम और एक तीस्रा वीडियो में बनाने वाले हैं, जिसमें होगा कि, nuestras ब्रधान-चना फिर शुरक्षा बिमा योजना के उपर, एक अ तो ये तीन वीडियोज होगे आशा करूगा कि आप सभी को ये वीडियो बहुत अच्छा लगने वाला है और अगर अच्छा लगता है तो इसी तरीके से आप अपने चैनल पोस्ट कार्ट के साथ जुड़े रहिएगा तो चलिए शुरू करते हैं पोस्ट कार्ट दोस्तो प्रधान मंतरी सुरक्षा भीमा योजना के उपर में अब मैं आपको कुछ बताने वाला हो तो मैं एक चोड़ा सा प्रेजेंटेशन आपके लिए बनाया है तो चलिए देखते हैं प्रधान मंतरी सुरक्षा भीमा योजना का ये प्रेजेंटेशन तो दोस्तो कि इस scheme में claim process क्या रहेगा, फिर आ जाते हैं details of the scheme में, तो PMSBY एक accidental insurance scheme है, जिसमें accidental death और disability का coverage मिलता है, annual renewal होता है, और इसका premium है मात्र 12 रुपया साल का, लेकिन, interestingly, अभी almost 7 साल होने को है, लेकिन इस scheme में इतना, मतलब इतना बड़ा turn out महीं देखा गया है, क्योंकि PTI के report कितना कम इसके उपर में knowledge है लोगों को, तो ये video बनाने का मकसद भी ये है, कि आपको जादा से जादा इसके बारे में जानकारी मिल सके, तो चलिए, कौन ये scheme खोल सकता है, कौन ये योजना का लाव ले सकता है, अगर आपका age 18 से 70 साल का बीच का है, तो आप ये scheme ले सकते लेकिन post office savings account होना जरूरी है, फिर आपके इस account में आधार card और pen card linked होना भी आवश्यक है, तो चलिए देखते हैं benefits क्या है, तो जैसे कि मैंने बताया, ये renewal, auto renewal होता है, 12 रुपया इसमें premium है, तो हर साल आपको ये ध्यान में रखना है, कि 512 रुपया आपके account में तो होने च जाएगा, लेकिन अगर आप अपना post office savings account बंद कर देते हो, तो ये जो आपका PMSBY है, ये भी policy immediately lapse हो जाएगा, इसमें risk coverage है, risk coverage है, आपका 2 लग का मिलता है for accidental death, और हाँ partial disability का भी 1 लग तक मिल जाता है, अब जैसे कि माल लीजेगर एक हाथ, एक लग और एक आई का disability हो जाता है, natural calamities के दौरान, तो आपका ये, इसमें आप cover हो जाएंगे, लेकिन suicide cover नहीं होता, हाँ, murder अगर हो जाता है, तो ये cover हो जाएगा, वही, policy does not provide any coverage in case of irrecoverable loss of eyesight, loss of one hand or foot, अगर accident के दौरान, आपका एक हाथ चला जाता है, एक पैर चला जाता है, या फिर आपके आखों की रो इसमें maximum 2 लाग का coverage मिलता है, एक लाग तक तो partial disability में मिली जाता है, लेकिन maximum 2 लाग तक ही मिलता है, कोई waiting period नहीं है, लेकिन जैसे कि PM JJVY, उसके उपर में भी हमने एक वीडियो बनाया है, वहाँ पे आपको 45 days का एक waiting period रहता है, यहाँ कुछ waiting period नहीं है, इसका मतलब है after the death, अगर ऐसा कुछ certain incident हो जाता है, जिससे जान चली जाती है, या फिर कुछ disability हो जाती है, तो from that time, 30 दिन के अंदर में आपको यह claim का लिए आविदन करना पड़ेगा, claim process क्या है, तो अगर मृत्पी हो जाती है, तो death certificate, accidental death, अगर होता है तो उसके लिए तो obviously FIR का copy ज़रू होगा, क्योंकि जो भी आपको जो accidental, जो 2 lakh का coverage है, या फिर disability का cover है, वो आपके account में ही चला जाएगा, तो इसके लिए आपको account details देना जरूरी है, और relation भी बताना जरूरी है, ताकि nominee को easy process में claim दिया जा सकता है, आपको यह video आज का अच्छा लगा होगा, और अगर अच्छ इपओा है ओजा ऑच्छा जो आपको हईख्को अज़तोरी है, ऑखको हढ़ाना जरूरी है